जादुई बांसुरी। सोनू अपने दादाजी के साथ रहता था। सोनू और दादाजी में बहुत प्रेम भी था। एक दिन सोनू को दादाजी के सामान से एक बांसुरी मिलती है। वो दादाजी से पूछता है, दादाजी ये बांसुरी किसकी है? <laughs> बेटा, ये बांसुरी मेरी ही है। जब मथुरा गया था ना तब लाया था। अच्छा, क्या आपको बांसुरी बजानी भी आती है? हाँ बेटा, मुझे बांसुरी बजानी आती है। तो मुझे भी सुनना है दादाजी कि आप कैसे बजाते हो, मुझे भी सीखना है। हाँ बेटा, क्यों नहीं, मैं तुमको सिखाऊंगा। सोनू दादाजी से रोज बांसुरी बजाना सीखता है। एक महीने में सोनू बहुत अच्छी बांसुरी बजाना सीख जाता है। एक दिन दादाजी अचानक बीमार हो जाते हैं। उन्हें अस्पताल में भर्ती करना पड़ता है। दादाजी पंद्रह दिनों तक अस्पताल में ही भर्ती रहते हैं। सोनू के पापा कहते हैं कि दादाजी को कोई बड़ी बीमारी हो गई है और अब शायद वो कुछ दिनों तक ही जीवित रह सकेंगे। जब तक दादाजी अस्पताल में रहते हैं उस समय दादाजी सोनू से कहते हैं कि क्या तुम मुझे बांसुरी बजाकर सुनाओगे? जी दादाजी, क्यों नहीं। और सोनू उनको बांसुरी बजाकर सुनाता है। बांसुरी की धुन बहुत ही आनंदमयी थी और वो दादाजी के दिल को छू गई। ऐसा लगता है जैसे भगवान कृष्ण खुद बांसुरी बजा रहे हों। ऐसा सुनकर सोनू भी बहुत खुश होता है। एक दिन सोनू ने डॉक्टर को पिताजी से बात करते हुए सुना, आप इनको घर ले जाइए क्योंकि अब ये सिर्फ एक महीने के मेहमान हैं, घर ले जाकर सेवा करिए। ये सुनकर सोनू के पैरों के नीचे से तो जैसे जमीन निकल जाती है। पापा दादाजी को घर ले आए और कमरे में लिटा दिया। अब सोनू उनकी बहुत सेवा किया करता था, उनको खाना खिलाता था, दवाई देता था और रोज उनको बांसुरी भी सुनाता था। धीरे धीरे दादाजी की तबीयत सुधरने लगी। सब आश्चर्य में पड़ गए कि डॉक्टर तो बोल रहे थे कि उनके बचने की कोई उम्मीद नहीं है। डॉक्टर भी चकित रह गए कि ये क्या हो रहा है, जिस बीमारी का कोई इलाज नहीं वो बीमारी बिना इलाज के अपने आप ठीक कैसे हो रही है। ये इस बांसुरी का जादू है। ये दादाजी मथुरा से लाए थे, इसी ने दादाजी को ठीक किया है। किसी ने भी सोनू की बात पर ध्यान नहीं दिया, पर सबको बहुत आश्चर्य था कि आखिर हुआ कैसे। कुछ दिन ऐसे ही बीत गए, सब इस बात को भूल गए। दादाजी भी पूरी तरह ठीक हो चुके थे।
एक दिन दादाजी शाम को सैर के लिए निकले। उन्होंने देखा कि सोनू बांसुरी बजा रहा है और बहुत सारे बीमार लोग उसके पास बैठे हैं। वो सोनू के पास गए और पूछा कि ये क्या हो रहा है? दादाजी, ये सभी आपकी तरह बीमार थे और डॉक्टर ने इन सबको मना कर दिया था, पर इस बीमारी ने इन सबको ठीक कर दिया। दादाजी ने घर जाकर सबको ये बात बताई तो सब खुश तो हुए, पर थोड़ा चिंतित भी हुए कि ये सब कैसे हो रहा है। सोनू के पापा ने डॉक्टर को बुलाया और सारी बात बताई। डॉक्टर ने इस बात को गंभीरता से लिया और उन सारे मरीजों की जांच करवाई। सचमुच सबकी बीमारी में सुधार था। इसका पता लगाया गया तो पाया गया कि म्यूजिक थेरेपी के कारण सब ठीक हो रहे थे। जिसे सोनू जादू समझ रहा था वो एक थेरेपी थी। सोनू को भी समझाया गया कि ये कोई जादू नहीं था। कभी-कभी हम जाने अनजाने में ऐसे काम कर देते हैं जिसके बारे में हमें खुद को नहीं पता होता और उन घटनाओं को हम जादू का नाम दे देते हैं, जैसे इस कहानी में सोनू के साथ हुआ। लेकिन सोनू समझदार बच्चा था, उसको समझाया तो वो समझ गया। लेकिन सोनू के इस व्यवहार से सोनू के परिवार वाले और जो लोग उसकी वजह से ठीक हुए वे बहुत खुश थे कि सोनू की वजह से ऐसा हुआ। जादू सिर्फ हमारे दिमाग में होता है, ना कि ऐसा कुछ चमत्कार होता है।
राजा दिग्विजय सिंह को शिकार खेलने का बहुत शौक था। एक बार वे कुछ लोगों को साथ लेकर शिकार के लिए जंगलों में गए। तभी जोर का तूफान आ गया और राजा दिग्विजय सिंह अपने साथ आए लोगों से बिछड़ गए। बहुत देर तक भटकते रहे, लेकिन उन्हें कोई राह नजर नहीं आई। तूफान तो रुक गया, परंतु राजा भटक गए। काफी देर चलने के बाद उन्हें भूख प्यास भी लग गई। खाने को कुछ भी ना था। तभी उन्होंने देखा कि पेड़ के पास एक आदमी बैठा था। राजा घोड़े से उतरकर उस आदमी के पास गए और बोले, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? पहले तो वह बेचारा अपने सामने राजा को देखकर डर गया। फिर बोला, हुजूर, मैं एक बढ़ई हूँ, हरखू नाम है मेरा। जंगल से लकड़ियां काटकर ले जाता हूँ और उनसे छोटी मोटी चीजें बनाकर बाजार में बेच देता हूँ। इसी से अपने परिवार का पेट पालता हूँ। राजा दिग्विजय सिंह ने कहा, तुम्हारे पास कुछ खाने को है क्या? तब वह बोला, मेरे पास तो सिर्फ कुछ रोटियां हैं और प्याज हैं, थोड़े से भीगे चने हैं।
राजा ने जैसे ही रोटियां देखी उस पर टूट पड़े। उस समय उन्हें लगा कि वे अमृत पान कर रहे हैं। फिर पानी पिया और कहा, हरखू, एक और एहसान कर दो, अपने चने मेरे घोड़े को खिला दो। हरखू खुद भी भूखा था और लकड़ियां भी नहीं मिली थीं। उसे चिंता थी कि आज घर में चूल्हा कैसे जलेगा। फिर भी उसने चने घोड़े को खिला दिए। उसने सोचा, चलो देखा जाएगा, ईश्वर की कृपा होगी तो कुछ ना कुछ तो मिल ही जाएगा। राजा दिग्विजय सिंह ने कहा, अब मुझे जंगल से निकलने का रास्ता भी दिखा दो। हरखू तुरंत तैयार हो गया। राजा ने उसे भी घोड़े पर बैठा लिया और अपने महल में पहुंच गए। सबसे पहले उन्होंने अपने आदमियों को आदेश दिया कि हरखू के लिए बढ़िया वस्त्र और लजीज पकवान पेश किया जाए। पलक झपकते ही सब कुछ हाजिर हो गया। जब हरखू ने भोजन कर लिया तब राजा दिग्विजय सिंह ने कहा कि उनके राजमहल से थोड़ी दूर पर जंगलों की तरफ जाने वाले रास्ते में एक बहुत पुराना अद्भुत बरगद का पेड़ है, जिसको उन्होंने कई बार कटवाना चाहा परंतु कोई काट नहीं पाया। उस पेड़ के बारे में ये कहा जाता है कि उसको एक बार काटने के बाद अगर रुक जाया जाए तो फिर उतना ही बढ़ जाता है। क्या तुम जंगल में लगे उस बरगद के पेड़ को काट पाओगे? हरखू ने कहा, हुजूर, अगर आपकी आज्ञा है तो जरूर काटूंगा। राजा ने कहा, सोच लो, यदि तुमने पेड़ काट लिया तो दस अशर्फियां मिलेंगी। हरखू ने खुशी खुशी हामी भर दी। तब राजा ने कहा, लेकिन उस पेड़ को काटते समय तुम रुक नहीं सकते, लगातार काटते रहना होगा। हरखू बोला, हुजूर, उसकी चिंता ना करें, मैं और मेरी पत्नी मिलकर काम पूरा कर लेंगे। राजा ने हरखू के साथ एक आदमी भेजकर पेड़ दिखा दिया। दूसरे दिन ही हरखू और उसकी पत्नी पेड़ काटने में जुट गए। जब हरखू थक जाता तो उसकी पत्नी पेड़ काटने में लग जाती। वे दोनों थक जाते, फिर भी उन्होंने पेड़ काटने का काम रोका नहीं। आखिर पेड़ कट ही गया और जैसे ही पेड़ कटा उसमें से वन देवी प्रकट हुई। उन्होंने कहा, मैं तुम दोनों के सहयोग और परिश्रम से बहुत प्रसन्न हूँ, कोई वरदान मांगो। हरखू ने कहा, देवी, मैं चाहता हूँ कि मैं जो भी लकड़ी का सामान बनाऊं वह अद्भुत हो, मेरी बनाई हुई चीजें अद्वितीय हों। वन देवी ने तथास्तु कहा और अदृश्य हो गईं। राजा को जब मालूम हुआ कि हरखू ने पेड़ काट दिया है तो वे बहुत खुश हुए।
उन्होंने उसको बुलाया और उसे इनाम में दस अशर्फियां दी। उसने कहा, हुजूर, अगर आप मुझे उस कटे पेड़ की लकड़ियां दे दें तो मैं आपके लिए अच्छे फर्नीचर बना सकता हूँ। राजा तो वैसे ही उसकी रोटियों का मोल चुकाना चाहते थे और हर तरह से उसकी मदद करना चाहते थे। उन्होंने मंजूरी दे दी। हरखू ने एक हफ्ते बाद ही काम शुरू कर दिया और देखते ही देखते राजा के लिए एक भव्य सिंहासन तैयार कर दिया। वन देवी के दिए हुए वरदान की वजह से सिंहासन इतना खूबसूरत बना कि हरखू को भी अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा था। बात राजा के कानों में पहुंच गई। राजा ने हरखू को बुलवाया और कहा कि सुना है तुमने जो सिंहासन तैयार किया है वह अद्भुत है, क्या मैं उसे देख सकता हूँ? हरखू ने हाथ जोड़कर कहा, हुजूर, वह तो मैंने आप ही के लिए बनाया है, जब मर्जी हो उठवा लीजिए। राजा ने तुरंत आदमी भेजे और सिंहासन उठवा लिया। सिंहासन की नक्काशी देखकर सबने दांतों तले उंगलियां दबा ली। रानी ने राजा दिग्विजय सिंह से कहा, इतना बड़ा कलाकार हमारे ही नगर में था और हमें अभी तक इस खबर ही नहीं थी। राजा ने कहा, हरखू, मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ। तुमको आज से हमारे राजमहल के सारे फर्नीचर बनाने होंगे। अब महल में एक भी पुराना सामान नहीं रहेगा। तुम्हें मैं एक घर दे दूंगा और एक बड़ा सा हॉल भी दे दूंगा जिसमें तुम आराम से बैठकर लकड़ी का काम करना। हाँ, मैं चाहता हूँ कि इस काम को करने के साथ साथ तुम दूसरे लोगों को भी अपनी तरह इस कला में पारंगत बना दो। तुम्हें हर महीने दस अशर्फियां वेतन में मिल जाएंगी और तुम्हारा पारिश्रमिक अलग से मिलेगा। तुम अपना सामान और परिवार लेकर आ जाओ। हरखू ने हाथ जोड़कर कहा, हुजूर, कहाँ तो मेरे पास खाने के पैसे ना थे और आज आपकी दया से मैं इतनी इज्जत का हकदार हो गया हूँ। आप जो कहेंगे मैं सब करूँगा। हरखू राजा दिग्विजय सिंह के कदमों में झुक गया। राजा दिग्विजय सिंह ने कहा, खुद भूखे रहकर भी भूख से तड़पते इंसान को रोटी खिलाने का जिस इंसान के पास दिल हो वह कभी भूखा नहीं रह सकता। ये सब कुछ खुद भूखे रहकर भी दूसरे को रोटी खिलाने के आगे कुछ भी नहीं है। तुम तो इससे भी ज्यादा के हकदार हो हरखू।